मनुष्य का सबसे बड़ा गुण ये है कि वो सदा अथक परिश्रम करता है और मनुष्य की सबसे बड़ी तुटी यही है कि वो सदा छोटा मार्ग चुनता है कदाचित इसी लिए वो वर्दान चाहता है कदाचित इसी लिए वो श्राप से भय खाता है परंतु जय विजय हानी लाब की भाती ही श्राप और वर्दान केवल भाव मात्र है तब कौन सा वर्दान श्राप बन जाए और कौन सा श्राप वर्दान में सिद्ध हो जाए यह केवल मनुष्य के कर्मों पर निर्भर करता है विश्पीकर शंकर महादेव हो गए और अम्रित पान करके भी राहु केटू असुर ही रहे तो सब खेल है केवल भाव और कर्मों का यदि कर्म और लक्ष उचित हो तो श्राप को वर्दान बनते देर नहीं लगती और यदि कर्म अनुचित हो तो वर्दान भी श्राप बन जाता है मैं धर्म राजुनिदिश्टिर तुम्हारा पिता मैं तुम्हारी परिक्षा ले रहा था मैं जानना चाहता था कि होने वाले महायुद में क्या तुम न्याय करबाओगे और मुझे विश्वास हो गया कि तुम सदा न्यायो धर्म के स्थापना करोगे विजाई भाव फुत्र विजाई भाव ए्रिस्ण भी पुतर अपसर अक्षित अल्याँ विए भाव पुत्र विजाई भाव विएर विजेए भाव पुत्र विजाई भाव पुत्र विजाई भाव भाव यड़ाई भाव भाव उर्णीपाद वासुति आप यहां वासुदेव? हाँ धर्मराज तुम एक परिक्षा में भले ही सफल हो गए परन्तु मैं यहां अगली परिक्षा के लिए तुम्हें सावधान करने आया हूँ जैसी परिक्षा मादर? अग्याद वास की परिक्षा अर्चो जो सरल नहीं होगी क्या उसके विशय में कुछ सोचा है? जैसे वनवास कट क्या वैसे ही अग्याद वास भी कट जाएगा मादर नहीं यो दिश्ट है मनुष्य को अपनी कठनाईयों से निकलने के विशय में पहले सोच लेना चाहिए चुकि कठनाईयों का लाब उठाने के विशय में उसके शत्रूप पहले सोच लेते असंभव कैसे हो सकता है ये पांड़ बचकर कैसे निकल गए इतने सैनिक साथ थे शकुनी तुम भी थे फिर कैसे असमल हुए कैसे रुष्ट ना हो ये महराज हम असफल नहीं हुए है क्योंकि पांड़ों का अज्यात्वास भंग हो चुका है अर्थात अर्थात ये महराज कि अंगराज कंड ने पांड़ों को अज्यात्वास में देखा था इसी लिए निति अनुसा पांड़ों का अज्यात्रास हंग हो चुका है क्या ये सत्त है कर्ण तुमने पांड़ों को देखा था जानता हूं पुत्र तुमने अवश्य पांड़ों को देखा है परन्तु अब समय है कि उनके विरुद्ध एक और अधर्म को होने से रुक जा सके उत्तर दूकर्ण क्या तुमने पांड़ों को देखा था जी देखा था क्या तुम्हारी बात का सत्यापन करने के लिए कोई साक्ष है नहीं ऐसा क्यों जब तक सैनिक वहां पहुंचे पांड़ों वहां से जाच चोके थे और मैंने गंधार राज और जुवराज को बताया था कि पांड़ों मेरे समक्ष खड़े हैं परन्तु उन्होंने मेरी बात का विश्वास नहीं किया और दूसरी और चले गए गंधार राज अग्यातवास के नियमों के अनुसार साक्ष को पुरू कुल के किसी सदस्य का समर्थन होना चाहिए अंग्राज के साक्ष होने पर किसका समर्थन है उन्हें अंग्राज करण की बात पर कौन अविश्वास कर सकता है महा महीं और उनके साक्ष होने पर स्वयम कुरूवंश के समराठ दूर्योधन का समर्थन भी है मुझे अपने मित्र कर्ण के उपर तोनी विश्वास है मैं जमर्थन करता हूं इकर्ण ने पांडवों को अग्यादवास में देखा है जिवराज यदि तुम्हें विश्वास था तो कर्ण की बात ना मानकर दूसरी ओर क्यों चले गए और आप घंधार राज यदि आपको कर्ण की बात पर विश्वास था तो आप उसके पास क्यों नहीं गए इसका अर्थ ये है कि आपको कर्ण पर विश्वास नहीं था अर्थात अज्यादवास भंग नहीं हुआ परंतु प्रश्ण ये उठता है ताचरी कि अब किया क्या जाए खोज पांडवों की खोज की अतरिक कोई मार्ग शेश नहीं क्योंकि नियम अनुसार पांडवों का अज्यादवास किसी विग्न के बिना आरम भो चुका है अज्यादवास में जाने का समय हो गया है परंतु तुम सब के शस्त्रों को देखकर कोई भी तुम्हें पहचान लेगा भीम की गदा अर्जुन का गांडी और तुम सब के अस्त्रों और शस्त्रों को देखकर तुम्हें कोई भी पहचान सकता है इसलिए जाने से पूर इन्हें छिपा देना आवश्चक है अर्णतु कहां मादुपा यदि किसी ने ये शस्त्र ढून लिये तो कोई भी स्थान सुरक्षित नहीं है स्थान सुरक्षित नहीं हो तार्चन स्थान सुरक्षित किया जाता है मैं समझा नहीं मादूपा अपने अस्त्रों और शस्त्रों को नीचे रखो सक्री इस व्रिक्ष के पीछे श्वेद वस्त्र रखे उन्हें यहां लेकर आजाओ जी कि अद्वस्वार करेंगा बना जिलो और शस्त्रों को नहीं हो तो जी उन्हें बना झाल कि अच्चरे विपन प्रॉब खूब प्याओ कि अच्चरे को उन्हें व्रिक्षित करादाई अब जो भी इसे देखेगा उसे ये प्रतीत होगा कि ये एक मृत्शरीर है कुछ लोग भै के कारण तो कुछ लोग घ्रिणा के कारण यहां नहीं आएंगे इस शमी के व्रिक्ष पर एक वर्ष तक ये अस्त्र और शस्त्र सुरक्षित रहेंगे परन्तु अब सबसे महत्वपून प्रश्न ये खड़ा होता है कि अज्यातवास में जाओगे कहां पहली बार पहली बार किसी ने भरी सभा में शकुनी को मुर्क सिद्ध किया है कर और इसका मुल्य तुम्हें चुका ना होगा मैंने बन में भी सत्त्य कहा था और राद सभा में भी कि मैं तुम्हें अस्पमाशी है कि पास एक दूसरे के उपर अरोप लाने बंद कीजिए तो हो गया तो हो गया अपने घायल दम पर अरोप का मलम लगाना बंद कीजिए और तुम कर अपने आपको मेरा सेवक कहते हो ना ठीक है अब अब तुम मेरा अदैश्मानों के जाके दूंडो उन पांडमों को केवल एक वर्ष है मेरे पास केवल एक वर्ष आर्यवरत के सभी राजा या तो मेरे अधीन है और या मेरे मिट्र तो अब जाओ जाओ और ढूंडो इने गुप्त जर्मेजो जोग करना करो करन तुम मुझे सुचित करों की पांडव कहां चुपे हैं पास कि जिस आर्यवरत पर विजय पाने के लिए बारा वर्ष लग दे दुर्योधन बारा वर्ष वहां बारा महीनों में पांडवों को कैसे ढूंड पाओंगे तुम् पांडव किसी भी परिस्तिती में हमारे मित्र राष्ट्रों में नहीं जाएंगे ना वह वहां जाएंगे जिन्होंने हमारी अधिमता स्विकार तो कर ली है परंतु जो मन से पांडवों के पक्ष में है दुरियोधन को लगेगा कि तुम सब दुरिका में छिपेऊ इसलिए वो अपने गुप्चर दुरिका और तुम्हारे मित्र राजाओं के यहां भेजेगा और यदि वो कहीं आसावधान होगा तो केबल उस थान पर है जहां स्वयम उसके मित्र है चुकि मनश्य अपनी खोई हुई वस्तु कभी अपने ही आचल में नहीं ढूनता मैं समझा नहीं आपका संकेत कैवा सुदेव तुम विराट नगर जाओ युदिश्टिर विराट नगर के राजा केवल नाम के राजा है और वहां पर शासन रानी सुदेशना के भाई कीचक का चलता है और कीचक दुरियोधन का सबसे परमित्र है इसलिए दुरियोधन कभी सोच ही नहीं पाएगा कि तुम सब वहां चिपे हो सूर्य भले ही मेगों में चिपा परंतु उसका तेज बाहर आ ही जाता है ठीक उसी प्रकार मनुष्य भी प्रकृती से भिन विवाहर नहीं कर सकता अदुरियोधन ना युद्रिश्टिर धर्मराज है इसलिए कहीं उपदेशक या मंत्री बना बैठा हो इस बार तुम्हें अपनी प्रकृती से भिन्ने विवाहर करना हो युद्रिश्टिर तुम कंक के नाम से राजा विराट से मिलोगे और तुम वो कार करोगे जो तुम जीवन में कभी नहीं करना चाहते तुम राजा विराट के साथ चौसर खेलो पनिपात, पनिपात महाराश व्रिकोदर भीम के पेट की अगनी बुच्ति नहीं इसलिए वो कहीं मिष्ठान के प्रतिष्ठान पर होका उसकी भूक, स्वयं उसका पता बता दे तुम्हें अपनी भूक पर नियंत्रन रखना होगा भी तुम वल्लब बनकर विराट की भोजन शाला में काम करोगे और अपनी भूक पर कड़ा नियंत्रन रखो और अर्जिन उस महा धनुर्दर का परुष तहां चिप सकता है नहीं वो कहें होगा सहने के वेश में अपना पौरुषत को दिखाएगा और तुम पाथ समय आ गया कि उर्वशी से मिले श्राब को वर्दान सिद्ध करने का तुम्हें एक वर्ष के लिए अपने पौरुष को त्यागना होगा नपुन्सक ब्रहननला बनकर तुम्हें राजा विराट की संगीच शाला में कार करो आती उत्तम ब्रहननला या तुम हमारी पुत्री उत्रा को संगीत और नित की शिक्षा दोगी अवश्य महारानी मैं आपकी आप एक्षाओं पर ख़री उत्रूंगी नकुल सहदेव बेचारे कोमल सुन्दर उनसे परिश्रम नहीं होगा न इसलिए किसी राज्य में सभासत बनकर बैठे होंगे नकुल सहदेव तुम ग्रंथिक बनकर और तुम तंतिपाल बनकर विराट नगर की गउशाला और अश्वशाला में कारे करोगी और सबसे अधिक वो पांच जाले उसका तेज उसके आखों की जौला कहां किसी से च्प सकती है दुर्योधन और तुम सकी तुम्हें अपना दर्ब छेपाने के लिए सब के समक्ष घूंगट में रहना होगा दासी सैरंधरी बनकर जिसके पती गंधर्व तुम रानी सुदेशना की रूप सज्जा का कारे सम्हालो सैरंधरी ये तो आती उत्तम है कि तुम सदा घूंगट में ही रहोगी क्योंकि हम नहीं चाहते कि तुम्हारा रूप देखकर लिराट राजित तुम्हारे बश्च में होगा यदि मेरे सिखाए मार्क पर चलोगे तो पांडवो को ढूना कठिन कार्य नहीं होगा पूल कर रहे हो गांदार राज पांडव पकड़ में नहीं आएंगे क्योंकि वो बासुदेव के दिखाए मार्क पर चल रहे है क्योंकि वो बासुदेव के वो बासुदेव के दिखाए मार्क पर चलोगे